हेलो बच्चों, मेरा नाम shubham pandey है। हम लोग एनर्जी कंजर्वेशन चैप्टर फोर का लेक्चर नंबर एट देखने वाले हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने कंप्रेसर के वर्किंग मैकेनिज्म को, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ा था, हम लोगों ने कैसे वर्क कर रहा है और उसके कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा था। आज के लेक्चर में हम लोग एयर कंडीशनिंग सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम होता है बेटा, वो रेफ्रिजरेशन सिस्टम की तरह ही होता है। एयर कंडीशनिंग में क्या होता है, किसी कमरे के तापमान को नियंत्रित करता है। मतलब कि कमरे में अगर, अ, एसी लगवाते हो तो इसके टेम्परेचर को और ह्यूमिडिटी को, ह्यूमिडिटी मतलब क्या होता है कि जो भी वाटर कंटेंट है हमारे इन्वायरमेंट में इन फॉर्म ऑफ वेपर, वो ठीक है, हमारे इन्वायरमेंट में जो भी वेपर कंटेंट है, वाटर वेपर कंटेंट है, उसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं। ठीक है, तो रेफ्रिजरेशन सिस्टम के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। ओके, सेम उसी प्रिंसिपल पर वर्क करेगा। नियत ताप बनाए रखने के लिए एक फीडबैक सिस्टम थर्मोस्टेट लगा रहता है। एसी में हम लोग ये चाहते हैं कि हमारे कमरे का ताप, तापमान 10 डिग्री सेल्सियस अगर सेट कर दूँ, 10 डिग्री सेल्सियस बना हो, तो उसके लिए एक सिस्टम लगा होता है थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट उस टेम्परेचर के हिसाब से फीडबैक भेजेगा एसी को, तो एसी उस हिसाब से ऑन ऑफ होता रहेगा और उसी पर्टिकुलर टेम्परेचर को मेंटेन करता रहेगा। लेट सपोज एसी ऑपरेट कर रहा है, ऑपरेट करते करते एक ऐसा समय आया कि 9 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चला, चला गया, तो जो थर्मोस्टेट लगा हुआ है वो सेंस करेगा नहीं भैया 9 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चला गया है, तो वो सिग्नल भेजेगा और एसी हमारा ऑफ हो जाएगा। ऑफ होगा तो फिर धीरे धीरे गर्मी बढ़ने लगेगी और 10 से 11 डिग्री सेल्सियस होगा, उसमें सिग्नल भेजेगा नहीं भैया बढ़ गया टेम्परेचर, 10 डिग्री सेल्सियस नहीं है, तो फिर ये फीडबैक भेजेगा और एसी को ऑन करेगा। इस तरीके से अगर 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मेंटेन करना चाहते हो तो फीडबैक के सिस्टम से हमारा टेम्परेचर रूम का बेटा मेंटेन होता है। Human air conditioner, industrial air conditioner, air conditioner system, air conditioning जो सिस्टम है टू टाइप्स की होती है बेसिकली, ह्यूमन एयर कंडीशनर्स और इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनर्स। जो ह्यूमन एयर कंडीशनर्स है वो छोटे कमरे के तापमान को नियंत्रित करता है और कोई व्यक्ति आराम कर सके, मतलब एक रूम में लगा दोगे एसी को, आराम से इंसान रह सकता है, बढ़िया व्यवस्था है जो नॉर्मली एसी हम लोग यूज करते हैं। इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनिंग सिस्टम, भैया आलू वगैरह ज़्यादा हो जाता है तो क्या करोगे, सड़ाओगे थोड़ी, तो उसको गोदाम में जाके रखते हो। गोदाम क्या होता है, बहुत बड़ा बड़ा एसी सिस्टम से लेस होता है, वहाँ पर उसको रख दोगे तो लंबे समय तक, महीनों महीनों तक जो आलू है वो पड़ा रहेगा, वैसे ही सड़ेगा नहीं, तो वो क्या हो जाएगा, इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनर का एग्जाम्पल हो जाएगा। बड़ी लेबोरेटरी हो गया, data storage, computer, operation theatre, खाद्य भंडार, एयर कंडीशनर की दक्षता, ये सारी चीज़ें जो एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ ये क्या है, इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनर का है। इसके आगे हम लोग देखते हैं एयर कंडीशनर की ऊर्जा दक्षता अनुपात, ई ई आर। ई ई आर क्या होता है फुल फॉर्म बेटा, energy efficiency ratio. Air conditioner के लिए जो ई ई आर रेशियो है, मतलब एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो है, उसका फॉर्मूला होता है refrigeration effect in watt upon में पावर इन वॉट। तो इसका मतलब कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट इन वॉट, तो कितने पावर पे वो क्या कर रहा है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट दिखा रहा है जो हमें मिल रहा है, अपॉन में पावर इन वॉट, कितना पावर आप इलेक्ट्रिसिटी का उसको दे रहे हो, कितना पावर दे रहे हो और कितना वो कन्वर्ट कर पा रहा है रेफ्रिजरेशन में। तो ये रेफ्रिजरेशन में जो कन्वर्ट कर रहा है अपॉन में पावर इन वॉट्स को ही क्या बोलते हैं, एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो बोलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है बेटा एच वी ए सी में ऊर्जा बचत के अवसर, energy saving opportunities in H V A C. H V A C हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके थे, तो इसमें कैसे ऊर्जा की बचत कर सकते हैं। कोल्ड इंसुलेशन, ऊपर से इंसुलेशन प्रोवाइड करके। तो जब भी H V A C system को आप लोग डिज़ाइन करो, किसी एसी सिस्टम को, मान लो कमरे में एसी को इंस्टॉल कर रहे हो, तो कमरे में क्या करते हैं हम लोग, कहीं से भी लीकेज होता है तो उसको क्या करते हैं, सील कर देते हैं, बंद कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, क्योंकि बाहर से क्या हो, ऐसा ना हो कि एसी ऑन कर दें और बाहर से टेम्परेचर बहुत तेज़ी से अंदर आता रहे और एसी पर लोड पड़े। भाई रूम को क्या करो, एकदम इंसुलेट कर दो अच्छे से कि बाहर का टेम्परेचर अंदर ना पाए, अंदर का बाहर ना जा पाए, तो हमारा रूम जो होगा एक प्रॉपर टेम्परेचर पर मेंटेन रह पाएगा। बिल्डिंग लिफाफा, एयर पर्दे का प्रयोग करके। अब एयर पर्दे क्या होते हैं? एयर पर्दे का मतलब ये होता है बेटा कि एक ऊपर से ब्रिज के तरीके से क्या होगा, हम एसी कहीं पे इंस्टॉल कर दे रहे हैं, वहाँ पे एसी लगाने के बाद वो ठंडा एयर दे रहा है, उसमें फैंस लगा देंगे। जब फैंस लगाऊँ तो क्या होगा, वो अपने हाई प्रेशर से क्या करेगा, वो, वो ठंडे तापमान को चारों तरफ फैला देगा। तो इस तरीके के सिस्टम को हम लोग एयर पर्दे बोलते हैं। बिल्डिंग हीट लोड मिनिमा मिनिमलाइजेशन, एसी लोड। अब देखो क्या करना है, बिल्डिंग हीट लोड मिनिमलाइजेशन। तो बिल्डिंग का जो लोड है उसको मिनिमम करके कुछ ऐसा करेंगे कि उस पर लोड कम पड़े एसी पे। उसके लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, <clears throat> जो बल्ब है, हम लोग बल्ब क्या कर सकते हैं, जो इनकेडेसेंट बल्ब होता है, फिलामेंट वाला बल्ब होता है, उसको यूज करोगे तो वो क्या करेगा, हीट को जनरेट करेगा। अगर रूम में उस बल्ब को लगाया हुआ हूँ, एसी लगाया हुआ हूँ, तो एसी पे प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा, तो हमको एलईडी बल्ब लगाना चाहिए, ठीक है। छत पर पेपर इंसुलेशन प्रोवाइड कर दो। छत पे क्या होता है, हीट बहुत आसानी से, जैसे छत अगर गर्म हो रहा है, धूप है, सन है, तो उसका टेम्परेचर नीचे आ रहा है, तो पेपर का इंसुलेशन अगर अपने छत पे प्रोवाइड करा दो रूम के अंदर से, तो जो ऊपर का टेम्परेचर है छत का वो अंदर नहीं आ पाएगा और हमारे रूम का जो कम टेम्परेचर वो लंबे समय तक बेटा बना रहेगा और हमारे एसी पे लोड नहीं पड़ेगा। <clears throat> ताज़ी हवा से ठंडा होना, और अगर ज़रूरत हो तो भाई हमेशा एसी मत चलाओ, अगर नॉर्मली ठंडा हवा मिल रहा है तो उसको यूज आप कर लो। इससे भी क्या होगा कि एनर्जी का जो कंजम्पशन उसको आप कम कर सकते हो। प्रोसेस हीट लोड न्यूनतम, हीट एक्सचेंजर की सफाई, जो हीट एक्सचेंजर लगा हो तो उसकी सफाई करो, पूरे सिस्टम की सफाई करो नीड होने पे। बेकार प्रवाह, ठंडा पानी की हानि, तो जो मतलब लॉसेज नहीं करने हैं किसी तरीके से। अब ऐसा नहीं है कि एनर्जी है फालतू में एसी चला के रूम से बाहर चले जा रहे हो, ऐसा कुछ सिस्टम नहीं करना है। रूम में हो एसी ऑन कर दिया, रूम से बाहर जाओ एसी ऑफ कर दो, मतलब यूज़ करो, एनर्जी को बर्बाद मत करो। प्रशीतन एसी संयंत्र क्षेत्र में एसी का रख रखाव अच्छे से रखो, ठीक है। बेकार उपकरणों के वॉल बंद करें, मतलब फालतू में इक्विपमेंट को ना चलाएं। अलग अलग प्रक्रिया लोड के लिए चर गति ड्राइव, मतलब किस आ, किस चीज़ के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए उसको समझ के और उस हिसाब से जो है उसको मेंटेन करो। कंडेंसर की एफिशिएंसी बढ़ावें, जो कंडेंसर यूज हो रहा है या जो कंप्रेसर यूज हो रहा है उसको प्रॉपर उसका मेंटेनेंस देते रहें। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा लेक्चर। आप लोग सुरक्षित तरीके से रहें। कोरोना वैसे तो बहुत रफ्तार में बढ़ रहा है, लेकिन अगर आप लोग ध्यान दें तो कोरोना पे विजय हासिल की जा सकती है। और सबसे बड़ी बात, घर पे हो तो घर पे इस मौके को यूटिलाइज़ करो, अपने फैमिली मेम्बर के साथ बिताओ टाइम को, आपस में डिस्कशन करो, अपने फ्यूचर के बारे में सोचो। और बार बार मैं कहता हूँ कि इसको ऐसे मत देखो, एक ड्रॉबैक के तरीके से मत देखो कि लॉकडाउन हो गया, घर पे बंद है, पढ़ाई नहीं हो पा रही है। इस समय चाहो तो पढ़ाई बहुत ही अच्छे से हो सकती है। रूम में लॉक करो, आराम से खाओ जो भी मिल रहा है, और आराम से क्या करो, पढ़ाई करो और फ्यूचर के बारे में सोचो और कुछ इनोवेटिव सोचो कि क्या कर सकते हैं हम, मेरे लिए क्या ज़रूरी है। थोड़ा अपने बारे में सेल्फ डिस्कशन भी करो कि मैं अभी तक क्या गलतियाँ किया और क्या भविष्य में मैं क्या सुधारना चाहता हूँ, किन किन चीज़ों को अचीव करना है। ये सेल्फ मोटिवेशन क्रिएट करेगा और उसके साथ आप जीवन में आगे बढ़ोगे। उम्मीद करता हूँ कि लेक्चर आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। अगर कोई कन्फ्यूज़न होता है तो पूछिएगा। और एनर्जी कंजर्वेशन का जो थ्योरी पोर्शन है, मान चलो 85 परसेंट थ्योरी पोर्शन है और थ्योरी पोर्शन मैं कवर करवा दे रहा हूँ। जो 10-12 परसेंट जो न्यूमेरिकल पोर्शन होगा उसको भी मैं साथ ही साथ कवर करवाता चलूँगा। और मैंने ऑलरेडी आपको पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था कि मैं एक सेशन आपका लेने जा रहा हूँ जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा चैप्टर वन टू चैप्टर फोर तक। और ये चीज़ समझना कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, क्योंकि मैं क्वेश्चन को इस तरीके से डिज़ाइन करूँगा कि उसी में से क्वेश्चन आपके मिल जाएंगे और उसको कैसे लिखना है, कैसे उसका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहेगा। क्योंकि अगर आपको नॉलेज है, आपको आता है और उसको अच्छे से कॉपी में लिख नहीं पाते हो तो भी मार्क्स अच्छे से नहीं मिल पाते हैं आपको, और आपको बाद में ये लगता है कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, बेईमानी हो रही है, मैं फेल हो गया। क्योंकि हमारा ही मित्र रहता है, उसके मार्क्स अच्छे आ जाते हैं, मेरे मार्क्स कम आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि मेरे साथ बेईमानी हो रही है, मेरे रिप्रेजेंटेशन में कुछ गड़बड़ी है या मैं इसको रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा हूँ। एक आध सब्जेक्ट में अगर प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको समझा जा सकता है, लेकिन हर एक सब्जेक्ट में हो रहा है तो इसमें ज़रूर आपकी ही गलती है। अगर एक बार कोई चीज़ आपके साथ हो रही है तो एक कॉन्फिडेंस हो सकता है, लेकिन बार बार वही चीज़ आपके साथ हो रही है तो आपकी गलती है, आप अपने आप को सुधारें। तो इसी के साथ मैं आपको आप लोग से अलविदा लेता हूँ। अच्छे से रहो, खुशहाल रहो, बाय।